January 2024 में नई आने वाली पांच कारों के बारे में हम आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। अगर आप नई कार खरीदने के लिए बेताब हो रहे हैं तो डेफिनेटली ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए है। वीडियो हमेशा की तरह सुपर डुपर एंड लूपर होने वाली है, तो कहीं जाने की जरूरत नहीं है दोस्तों। हैशटैग GADI KA KHAJANA आपकी अपने इस चैनल में आप लोगों का स्वागत है। तो पहली कार के बारे में आज डिस्कस कर लेते हैं। टाटा पंच की पहली जो कार है वो इलेक्ट्रिक व्हीकल होने वाली है और आने वाली जनवरी 2024 में लॉन्च हो सकती है। आप सभी लोगों को पता है पिछले 8 से 10 महीनों से इस कार की टेस्टिंग चल रही है और ये जल्द ही मार्केट में हमको देखने मिल जाएगी। लेकिन टाटा टियागो अगर आपको पता होगी तो इस कार में अभी के कंडीशन में जो बैटरी बैकअप यूज़ हो रहा है, जो बैटरी यूज़ होने वाली है, वही आपको ऑफर की जाएगी आने वाले टाटा पंच में भी। वैसे तो टाटा मोटर्स ने अपने पोर्टफोलियो इस तरह से इंक्रीज़ किया हुआ है कि आपको इनके पोर्टफोलियो में हर एक बेहतरीन कार देखने मिल जाएगी दोस्तों। और बहुत सारे रिपोर्ट में बताया तो ये भी जा रहा है कि आने वाली की आने वाली जो पंच ईवी है उसका बैटरी बैकअप टियागो का टियागो से बहुत ज़्यादा भी हो सकता है। मतलब कि 300 किलोमीटर के ऊपर भी बैटरी की रेंज बढ़ाई जा सकती है। लेकिन उसी के साथ मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर बैटरी बैकअप अगर ज़्यादा मिलेगा तो डेफिनेटली कीमत का स्तर भी ऊपर होने वाला है। तो हो सकता है कि थोड़ी कीमत टाटा पंच ईवी की थोड़ी सी ज़्यादा हो सकती है as compare to Tata Tiago EV. अब टाटा टियागो ईवी की जो रेंज है एक बार चार्ज करने के बाद 230 किलोमीटर तक चली जाती है। अब वही अगर उन्होंने सेम ही अगर बैटरी बैकअप टाटा पंच में दे दिया तो कीमत डेफिनेटली कम वो तो देखने वाली बात होगी कि अब वही दे रही है या फिर कुछ और भी बैटरी बैकअप में वो लोग चेंजेस करते हैं। लेकिन उसके साथ ही अगर इंटीरियर और एक्सटीरियर की बात कर ली जाए तो इंटीरियर एक्सटीरियर में डेफिनेटली बदलाव आपको देखने मिलेंगे, क्योंकि जो पेट्रोल और पेट्रोल वर्जन और डीजल वर्जन हो हमारे पास में है उनसे कई गुना डिफ्रेंशिएशन में ये ईवी पंच आपको देखने मिलेगी। अभी तक के अपडेट से ये तो पता चल गया है कि फ्रंट एंड बैक पूरी तरह से चेंजेस होने वाला है और जो इंटरनल जो फीचर्स देने वाले हैं वो थोड़े से और बढ़ाए जा रहे हैं। अगले महीने इसको लॉन्च किए जाने वाला है और इसकी कीमत की अगर बात करें तो करंट टाटा पंच से ईवी का जो कीमत होगा वो थोड़ा सा ज़्यादा ही आपको देखने मिलेगा। सेकंड कार की बात कर लेते हैं। दूसरी कार एमजी मोटर की तरफ से आती है जो कि एम जी थ्री होने वाली है। अगले महीने हो सकता है कि एम जी थ्री को लॉन्च कर दिया जाए। ये जो कार है ये एक छोटी हैचबैक कार के रूप में आपको देखने मिल जाएगी और इस कार का जो पेट्रोल इंजन है 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन आपको देखने मिल जाएगा, इस जिसके चलते आपको पावर की कमी बिल्कुल भी महसूस नहीं होने वाली। वैसे अगर इस कार को देखा जाए तो फ्रंट रियर से या फिर बैक से देखा जाए तो बहुत ही सुप्रीम ज़बरदस्त क्वालिटी की कार लगती है और ये छोटी कार होने के बावजूद बहुत ही बड़ा रोल अदा करने वाली है।
अब की बार में अगर एम जी थ्री अगर एम जी मोटर्स ने लॉन्च कर दी समझो इंडिया में तो तहलका मचा देगी ये कार, क्योंकि इसके पहले उनके पास एम जी हेक्टर और एम जी एस्टर जैसी भी कारें ऑलरेडी लॉन्च हो चुकी है और कीमत जो है सात लाख के आसपास हो सकती है। तीसरी कार की अगर बात कर ले तो तीसरी कार बहुत ही खूबसूरत होने वाली है, क्योंकि इसका नाम है फ्रॉन्क्स का रिबैज वर्जन। अगर ये रिबैज वर्जन अगर मार्केट में आ जाता है तो ये भी डेफिनेटली तहलका मचाने के लिए काफ़ी है, क्योंकि अगर आप लोगों को पता होगा तो पिछले दो तीन साल से सुजुकी का बैजिंग टोयोटा वाले यूज़ कर रहे हो, एक दूसरे की कारें मार्केट में उतार रहे हैं। वैसे ही अभी टोयोटा जो है सुजुकी का ये जो वर्जन है फ्रॉन्क्स का रिबैज वर्जन वो अभी ला रही है और इस सुजुकी फ्रॉन्क्स का नाम ट्राइजर रहने वाला है। और ट्राइजर के बारे में अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो ट्राइजर का थोड़ा सा इंटीरियर और एक्सटीरियर चेंज करके टोयोटा अपना बैजिंग लगाकर मार्केट में उतारता है। तो हमेशा की तरह हमको भी यही देखने मिलने वाला है, लेकिन बहुत सारे अलग अलग तरह के फीचर्स लोडेड करने के बाद कीमत बारह तेरह लाख रुपए के आसपास रहेगी। अगली कार जो है वो रेनॉल्ट्स की तरफ से आ रही है और इस कार का नाम आर्केना रहने वाला है। ये जो कार आपको इस कार के बारे में अगर मैं बताऊं तो इसकी जो टेस्टिंग है पिछले दो से ढाई साल हो चुका है और टेस्टिंग अभी तक चली रही है। लेकिन रेनॉल्ट्स का अभी अभी ये कहना है कि आने वाले 2024 जनवरी में ये लोग लॉन्च करने वाले हैं इंडिया में इस कार को। देखना तो अब ये है कि अगर ये कार इंडिया में अगले मंथ लॉन्च हो जाती है तो, तो कूपे स्टाइल की डिमांड मार्केट में और कितनी ज़्यादा बेहतर हो सकती है ये हमको देखने मिल जाएगा, क्योंकि टाटा मोटर्स भी कर्व को अगले ही साल लॉन्च कर सकता है। शायद आने वाले समय में टाटा की कर्व का मुकाबला आर्केना के साथ में हो सकता है। वैसे आर्केना के बारे में आप लोगों को मैं बता दूं, ये बहुत ही प्रीमियम कार होने वाली है, क्योंकि इसका इंटीरियर, एक्सटीरियर और जो टोटल ओवरऑल लुक है वो खुद ही चीख चीख के आपको बता देगा कि भाई ये जो कार है वो सस्ती नहीं आने वाली है। तकरीबन इस कार की जो कीमत है ग्लोबल मार्केट के हिसाब से एक चौदह से पंद्रह लाख रुपए के आसपास रहेगी, क्योंकि रेनॉल्ट्स की ये सबसे प्रीमियम कार होने वाली है और मेरे ख्याल से जब ये मार्केट में उतरेगी तो तहलका मचा देगी हंड्रेड एंड टेन परसेंट। वैसे तो इस कार की वेटिंग मैं भी कर रहा हूँ, क्योंकि फीचर्स के मामले में ये कार Hyundai की सारी कारों को टक्कर देने के लिए अकेली ही काफ़ी होगी। अगली जो गाड़ी है होंडा की डब्ल्यू आर वी गाड़ी है, जो कि कॉम्पैक्ट एस वी है। आपको बताते हुए मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही कि ये पिछले साल ही इंटरनेशनल मार्केट में लॉन्च हो गई थी, लेकिन प्रॉब्लम एक छोटी सी ये हो गई कि इंडियन मार्केट में इसके पहले जो डब्ल्यू आर वी लॉन्च हो चुकी थी वो डिसकंटिन्यू कर दी गई है। लेकिन अब होंडा ने ये सोचा कि इस साल कम से कम ये गाड़ी या तो रिवील किया जाए या तो लॉन्च किया जाए। तो देखते हैं लॉन्च होती है रिवील होती है, लेकिन इसकी आशंकाएं थोड़ी सी ज़्यादा लग रही है कि होंडा अपने इस वर्जन को इस साल 2024 में जनवरी या फरवरी महीने के आसपास लॉन्च कर ही देगी।
इस कार की पोजीशन आपको एलिवेटर के नीचे देखने को मिल जाएगी और नेक्सा, सोनेट और ब्रेजा के साथ में इस कार कॉम्पीट करने वाली है। न्यू जनरेशन डब्ल्यू में आपको बहुत ज़्यादा फीचर्स फीचर्स देखने मिल जाएंगे। साथ में इसको इंटीरियर एक्सटीरियर से बहुत ही ज़्यादा चेंज कर दिया गया है और सेफ्टी रेटिंग के हिसाब से भी बहुत ज़्यादा अच्छी मानी गई है। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, सेफ्टी के हिसाब से इसमें हैचबैक बढ़ाए गए हैं और डायमेंशन के साथ साथ इस कार का ओवरऑल लुक भी चेंज कर दिया गया है। अगर new generation C W R V की रेंज की अगर हम बात करें या फिर उसकी कीमत की अगर हम बात करें तो तकरीबन सत्रह लाख रुपए के आसपास ये कीमत जाएगी, क्योंकि इंडिया में अब इस कार को प्रीमियम सेगमेंट में उतारा जाएगा। तो नेक्स्ट महीने में आने वाली न्यू टॉप फाइव कार्स का मैंने डिस्क्रिप्शन इस वीडियो में पूरा पूरा दे चुका हूं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो हैशटैग GADI KA KHAJANA आप सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, लाइक जरूर कीजिएगा और आपके कमेंट ही दोस्तों मेरे लिए मोटिवेशन का काम करते हैं। तो डेफिनेटली मुझे वीडियो कैसी बनी है ये ज़रूर बताइएगा।